पिछले कुछ दिनों से भाई ये business जो है वो बहुत ही चर्चा में है, यानी कि कई मित्र मुझे व्हाट्सएप में पूछते हैं, कई मित्रों ने कमेंट भी किया है कि भाई इन business को कैसे स्टार्ट करना चाहिए, इनकी पूरी डिटेल में जानकारी आप हमें एक वीडियो बनाकर दीजिए। तो आज मैं आपको इन business की पूरी जानकारी ए टू जेड आपको देने वाला हूँ। यानी कि आपको रीसेल से स्टार्ट करना चाहिए या मैन्युफैक्चर से स्टार्ट करना चाहिए, आपको क्या प्राइस में माल मिलेगा, इनमें आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा, इन business की अच्छी बातें क्या हैं, इनमें आपको कौन-कौन सी परेशानियों का सामना भी करना पड़ेगा, जीएसटी, प्रॉफिट, होलसेल प्राइस, सारी जानकारी आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो प्रणाम मेरे प्यारे पृथ्वीवासी, मेरा नाम है परखा बोका और आप देख रहे हैं भारत के सबसे भरोसेमंद यूट्यूब चैनल pyor business. तो चलिए भाई ये business भी सीख लेते हैं। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं pvc band making business के बारे में। यानी कि ये business बहुत ही छोटा सा business है, आप इनको अपने घर से स्टार्ट कर सकते हो, मगर इन business की पूरी डिटेल यूट्यूब में आपको नहीं मिलेगी, केवल लोग मशीन बेचने की बात करते हैं। आप इन business को दो तरीके से स्टार्ट कर सकते हो, आप चाहो तो रीसेल भी कर सकते हो, रीसेल से स्टार्ट कर सकते हो, और आप चाहो तो मैन्युफैक्चर करके भी स्टार्ट कर सकते हो। अब आपको कैसे करना चाहिए वो भी हम वीडियो में देखेंगे। पहले हम बात करते हैं मैन्युफैक्चर के बारे में, फिर बाद में बात करेंगे रीसेल के बारे में। देखिए, मैन्युफैक्चर से अगर आप इन business को स्टार्ट करना चाहते हो तो करीब करीब तीन टाइप की मशीन है जिनसे आप स्टार्ट कर सकते हो। सबसे पहली बात हम करते हैं फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन। जो आप वीडियो में देख रहे हो, इस टाइप की मशीन से अगर आप इन business को स्टार्ट करोगे तो ये आपको बिल्कुल फुल्ली ऑटोमेटिक है, इनमें आपको कुछ करना नहीं है, वो इनमें अपने आप pipe कट होती जाएगी, अपने आप जो है वो बेंड होती जाएगी और अपने आप इनमें सॉकेट बनते जाएंगे। तो ये फुल्ली ऑटोमेटिक है और ये बहुत ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट वाला काम है। इनमें करीब करीब पाँच लाख से लेकर पचास साठ लाख तक का भी इन्वेस्टमेंट होता है, वो जैसा प्लांट और जिनकी जितनी कैपेसिटी। दूसरी बात यह है कि ये आप इन business को सेमी ऑटोमेटिक मशीन से भी स्टार्ट कर सकते हो, जिनमें pipe के जो टुकड़े हैं वो आपको रखने हैं, बाकी इनका मोड़ने का जो काम है, इनमें जो सॉकेट बनाने का जो काम है वो मशीन करेगी। तो ये सेमी ऑटोमेटिक मशीन है, ये लगभग आपको एक डेढ़ लाख रुपए से स्टार्ट हो जाएगी और दो तीन लाख रुपए तक की आपको मिलेंगी। वो आपको मार्केट में सर्च कर लेना है, ये जो मशीन वाली कंपनी से बात कर लेनी है, क्या प्राइस से मिलती हैं, इन प्राइस से आप खरीद सकते हो, मगर ये सेमी ऑटोमेटिक है। और तीसरी जो बात है, वो जिनके पास बहुत ही कम पैसे हैं और बहुत कम इन्वेस्टमेंट से जो लोग स्टार्ट करना चाहते हैं वो भाई मैनुअल तरीके से स्टार्ट करते हैं।
इनमें क्या होता है कि आपको जो है एक 1200-1500 वाट का हीटर खरीदना है, जो आपको इस टाइप का दिख रहा है। दूसरा आपको जो है वो सिलिकॉन रबर खरीदना है और बाकी कुछ जो डाइयों आती हैं वो आपको खरीदनी है। वैसे अगर बिल्कुल सरल भाषा में बोले तो यहाँ आपको क्या करना है कि कटर भी खरीदनी है। कटर की मदद से आपको pipe को कट करना है, फिर आपको इनको जो है वो हीटर में गर्म करना है। हीटर को जो pipe गर्म होती है तो गर्म का pipe के अंदर जो है वो आपको सिलिकॉन रबर डालनी है और डाई की मदद से इनको 90 डिग्री में इनको मोड़ना है और फिर बाद में जिनको जो दोनों तरफ जो मुंह है इनको फुलाने हैं, यानी कि इनमें आपको सॉकेट बनाने हैं। तो बस ये प्रोडक्ट आपकी रेडी हो जाएगी। इसी टाइप का यहाँ काम है। अब हम बात करते हैं कि अगर आप मैनुअल तरीके से अपने घर से अगर आप इन business को स्टार्ट करोगे, मैं इनकी बात ज़्यादा कर रहा हूँ क्योंकि ज़्यादातर लोग इन पर ही कमेंट करते हैं और इनके पास पैसे बहुत ही कम होते हैं। तो इनमें आपको क्या-क्या फ़ायदे हैं पहले वो देख लेते हैं, फिर हम ये भी देख लेते हैं कि इनमें आपको क्या-क्या दिक्कतें आने वाली हैं, क्योंकि जो business आप स्टार्ट करने जा रहे हो इन business में कि इन business की क्या-क्या मर्यादाएं हैं, इनमें आपको क्या-क्या दिक्कतें आने वाली हैं, वो अगर आपको पहले से आपको पता है
तो आप इनका कुछ सॉल्यूशन ढूंढ सकते हो, या अगर आपको इनका कोई सॉल्यूशन ना मिले तो आप उन business को भी छोड़ सकते हो और कोई दूसरा अपना अच्छा सा business कर सकते हो। तो ये आपको पता होना चाहिए।
फ़ायदे की बात करें तो पहली बात यह है कि जो पूरा किट मैंने बताया मैनुअल तरीके वाला, ये लगभग आपको छः सात हज़ार रुपये में मिल जाएगा। यानी कि बहुत ही लो इन्वेस्टमेंट से आप अपना खुद का ब्रांड वाला एक मैन्युफैक्चरिंग business जो है वो स्टार्ट कर सकते हो। दूसरी बात यह है कि यहाँ आपको कोई लेबर रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप खुद भी काम कर सकते हो, अपनी वाइफ है वो भी ये काम कर सकती हो, तो अपने घर से स्टार्ट कर सकते हो। इनके लिए आपको कोई बड़े-बड़े गोडाउन या कोई दुकान रखने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने घर से भी स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ आपके पास कोई बहुत बड़ा एक्सपर्ट हो आप, या आपके पास बहुत टेक्निकल नॉलेज हो, इनकी भी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप पढ़े लिखे नहीं हो तो भी आप इन business को आसानी से स्टार्ट कर सकते हो। ये इन business की एक अच्छी बात है। दूसरी इन business की एक अच्छी बात मुझे ये लगी कि इन business का जो रॉ मटेरियल है वो आपको लोकल अपने मार्केट से मिल जाएगा और तैयार करने के बाद आप इनको अपने ही मार्केट में बेच सकते हो। यानी कि रॉ मटेरियल के लिए आपको कोई बड़े सिटी में जाना नहीं है और बेचने के लिए भी आपको कोई बड़े सिटी में जाना नहीं है। अपने यहाँ से खरीदो, माल रेडी करो और अपने यहाँ ही बेच दो। इन business में प्रॉफिट भाई अच्छा है, तो इन्वेस्टमेंट कम है और प्रॉफिट अच्छा है, तो ये business इस तरीके से बहुत अच्छा है। एक और बात बताऊं कि ये कोई सीजनेबल business नहीं है कि भी आप सर्दियों में कर सकते हो या गर्मियों में कर सकते हो। ये business पूरी साल चलता है, क्योंकि अगर आपने स्टार्ट कर दिया तो आप पूरी साल आराम से business को कर सकते हो। मगर जितना आसान दिख रहा है ये business, इतना आसान है नहीं। इनमें कई सारी दिक्कतों का आपको सामना करना पड़ेगा। इनमें पहली बात तो ये है कि यहाँ भाई दो बातें चलती हैं, एक है क्वालिटी और दूसरी है ब्रांड। ये जो pvc band है ये कोई बहुत बड़ी ब्रांड नहीं है, ये लोकल हैं। मगर pvc जो band है इनमें भाई लोकल जो कंपनी है वो बहुत ही कम चलती हैं, यानी कि जो बड़ी बड़ी ब्रांड हैं इनका बोल बोला ज़्यादा है और लोग बड़ी ब्रांड ही मांगते हैं। तो यहाँ आपको, आप अपनी लोकल ब्रांड लेकर मार्केट में जाओगे तो बेचने में जो है वो आपको बहुत काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इनमें आपको बहुत धैर्य रखना पड़ेगा, धीरे धीरे आप इनको सेलिंग में बढ़ोतरी कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप कल सुबह चले गए और शाम को बेच के आ गए, तो थोड़ा आपको सब्र रखना पड़ेगा और बेचने का तरीका जो है वो आपको सीखना पड़ेगा। अपने प्रोडक्ट को एक इस तरह से प्रेजेंट करना पड़ेगा ताकि सामने वाला खरीद सके। अगर आपको नहीं मालूम है, नहीं पता चल रहा है कि मैं अपने प्रोडक्ट को कैसे बेचूं, तो मैंने उन पर बहुत ही बेहतरीन वीडियो बनाई है, आपको ऊपर इनकी लिंक मिल जाएगी, आप वहां से देख सकते हो। दूसरी बात, आप वीडियो देखते देखते यहाँ पर आ गए हो तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अब भाई मैं आपको मेरा एक व्हाट्सअप नंबर दे रहा हूँ जो आपको डिस्प्ले में शो हो रहा है। आप इन नंबर को pyor business यूट्यूब चैनल नाम से अपने मोबाइल में सेव कर लो और फिर आप मुझे एक मैसेज कर दो जिनमें आप अपना पूरा नाम लिखो, अपनी उम्र लिखो, आपकी सिटी कौन सी है, आप कौन से स्टेट्स में रहने वाले हो, आप क्या business करते हो या आगे आने वाले दिनों में आप क्या business करना चाहते हो, वो सब लिख के मुझे भेज दो, क्योंकि हम जो हैं वो पूरा डेटा अपने पास एक इकट्ठा करना चाहते हैं ताकि आने वाले दिनों में हम इनका कुछ ना कुछ आपके लिए यूज़ कर सकते। मैं इनका कोई मिस यूज जो है वो नहीं करूँगा, वो मैं आपको गारंटी देता हूँ। दूसरी बात है कि आप मेरी चैनल को छः महीनों से एक साल से देख रहे हो तो मेरी वीडियो आपको कैसे लगी, मेरी वीडियो से आपके business में क्या-क्या परिवर्तन आया,
वो आप अपने मोबाइल में वीडियो रिकॉर्ड करके भी।
आप मुझे व्हाट्सएप में भेज सकते हो ताकि मुझे पता चले या मुझे अपने वीडियो में क्या-क्या चेंज करना चाहिए वो भी आप मुझे भेज सकते हो। ये भाई व्हाट्सएप है तो कृपया आप कॉल ना करें, केवल व्हाट्सएप करें। मैं अपने हिसाब से आपको उत्तर दे दूंगा, थोड़ा धैर्य रखना। और दूसरा, अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो तुरंत ही तो आप भाई अपने मोबाइल में प्ले स्टोर से कॉल मी फॉर ऐप को डाउनलोड करो। इनमें आपको थोड़ा रिचार्ज करवाना पड़ेगा और फिर आप मुझे कॉल लगा सकते हो और मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हो। दूसरी बात एक ये है कि जब भी किसी प्रोडक्ट को अगर आप मैनुअल तरीके से बनाओ या मशीन में बनाओ, बहुत डिफरेंट आएगा, क्योंकि जो मशीन में इनकी जो फिनिशिंग है वो सेम दिखेगी और सेम रहेगी, मगर मैनुअल में भाई ये नहीं रहेगी और ये बहुत ही बड़ी दिक्कत आपको इन business में देखने को मिलेगी। मैं आपको दिखाता हूँ, ये pvc band है, देखो इनमें क्या-क्या होता है। पहली बात तो ये है कि ये 90 डिग्री में होनी चाहिए। जब भी व्यापारी के पास जाओगे बोलेगा 90 डिग्री होना चाहिए।
तो भाई आप मेन्यू तरीके से बनाओ तो कई बार ऐसा भी होता है कि कोई नब्बे में होगा, कोई इनसे थोड़ा बड़ा होगा, कोई थोड़ा सा छोटा होगा, तो ये नहीं चलेगा, आपको व्यापारी माल नहीं लेगा। दूसरा कि इनको आपको गर्म करना पड़ता है मेन्यू तरीके से, फिर बनाना है। जब आप मेन्यू तरीके से गर्म करोगे, अगर ये ज़्यादा गर्म हो जाएगी तो भी प्रॉब्लम होगी, अगर कम गर्म होगी तो भी प्रॉब्लम होगी। और कई बार ऐसा भी होता है कि इनमें जो है वो यहाँ पर बबल्स हो जाते हैं, यानी कि उनमें बट भी लग जाते हैं, तो ये जो बट हैं वो नहीं लगने चाहिए। तीसरी बात यह है कि ये जो band हैं, जब आप इनको गर्म करते हो और जब इनका मुंह फुलाते हो तो कई बार क्या होता है कि ज़्यादा गर्म होने की वजह से वो यहाँ से ख़राब भी हो जाता है, तो ये भी व्यापारी आपका नहीं लेगा। कई बार ऐसा भी होता है कि आप जो डाई बनाते हो और जब इनका मुंह बनाते हो तो ये थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो जाता है, तो pipe इनके फिट हो जाती है मगर फिट रहती नहीं है, वो खुल जाती है, तो भी व्यापारी नहीं लेगा। अगर ये छोटा हो गया, इनके pipe नहीं जा रही है, तो भी व्यापारी नहीं लेगा। या इनमें कुछ और कुछ हो गया, थोड़ा सा भी इधर उधर हो गया, तो व्यापारी माल नहीं खरीदेगा। मतलब कि आपको यहाँ फिनिशिंग का बहुत ही ध्यान रखना है और फिनिशिंग मेन्यू तरीके में लाने में आपको बहुत ही प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। यानी कि आप शुरू शुरू में तो 10-15 pipe ऐसी ही होगी जो शायद इनमें जो band बनेगी वो काम के न हो और आपको बस केवल इनको फेंकना ही पड़ेगा। तो पहले आप पूरी प्रैक्टिस करो, अच्छी तरह से बनाओ, बारी बारी से प्रैक्टिस करो और ख़ुद बनाओ और ख़ुद बेचो। अगर बेचने के लिए कोई दूसरा होगा तो चलेगा, मगर बनाने के लिए अगर आप किसी दूसरे के पास से इनको बनाने के लिए दे दोगे तो भाई वो जो मजदूर हैं वो अगर सही तरीके से बना पाया तो ठीक है, अगर नहीं बना पाया तो रॉ मटेरियल आपका ख़राब होगा और आपको इन बिजनेस में घाटा होगा। तो यहाँ आपको फिनिशिंग का बहुत ही ध्यान रखना है, क्योंकि आपके सामने बहुत बड़ी बड़ी ब्रांडें हैं और इनका फिनिशिंग मज़ेदार होता है, तो वैसे आपको भी फिनिशिंग देना पड़ेगा। तो ये बात मुझे भाई इन बिजनेस में बिल्कुल अच्छी नहीं लगी और आपको भी शायद लगे ना लगे, मगर इनका आपको बहुत ही ध्यान रखना है। क्योंकि क्या होता है दोस्तों कि यूट्यूब में आपने किसी भी कंपनी की वीडियो देख ली, अच्छी अच्छी बातें सुन ली कि इनमें इतना प्रॉफिट है, उतना प्रॉफिट है, मशीन इतनी सस्ती आएगी, ऐसी प्रोडक्ट बनेगी, मार्केट में बिक जाएगी। ये देख लिया आपने, मशीन खरीद ली, बिजनेस को स्टार्ट कर दिया। ऐसे नहीं होता है भाई। यूट्यूब में किसी वीडियो को देखने से आपको मशीन परचेज नहीं करनी है, केवल ऐसे बिजनेस नहीं होता है। अगर इन बिजनेस की बात करूं मैं तो कम से कम यहाँ आपको दो बात करनी है, और वो ये है कि आपको बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले मार्केट में जाना है और दो चीज़ें आपको समझनी है। पहली बात तो ये है कि आपको इनकी जो pipe की जो क्वालिटी है इनको समझने की कोशिश करनी है कि मैं जो pipe खरीद रहा हूँ वो किस क्वालिटी की हैं और इसके अगर मैं band बनाऊंगा तो मार्केट में वो क्या प्राइस से बिकेंगे वो आपको पहले समझ लेना है। उतना तो आपको ज़रूर समझना पड़ेगा, इनके बिना business को नहीं कर सकते। और दूसरी बात यह है कि जो band मैं बना रहा हूँ इनकी होलसेल प्राइस मार्केट में क्या है, क्या प्राइस में मार्केट में बिक रहे हैं, वो आपको समझना है। अब होलसेल प्राइस यानी कि ये प्राइस कि मान लीजिए आप किसी व्यापारी के पास जा रहे हो और व्यापारी जो प्राइस से माल खरीद रहा है वो खुद बस वही होलसेल प्राइस है, उनसे भी एक दो रुपये कम प्राइस में आपको पर डजन को बेचना है, तभी आपको इनमें फ़ायदा होगा और तभी आप इन business में जा सकते हो। कई बार ऐसा भी होता है, मान लीजिए आपने band बनाए और लेकर व्यापारी के पास चले गए और बोले, व्यापारी ने बोला कि क्या प्राइस है, आप बोलोगे अस्सी रुपये डजन। अब भाई व्यापारी बोलेगा कि भैया उसी टाइप के जो band हैं वो मैं आपको पचहत्तर रुपये डजन दे सकता हूँ, तो फिर आप क्या करोगे? ऐसा होता है, कई मित्रों के साथ ऐसा हुआ है, ज़्यादातर नए नए जो business स्टार्ट करते हैं इनके साथ ऐसा होता है। ऐसा क्यों होता है? वैसा इसलिए होता है कि जो रॉ मटेरियल हैं वो शुरू शुरू में आप महंगा खरीदते हो, आपको इनका होलसेल रेट के बारे में पता नहीं होता है, तो pipe आप महंगी खरीदोगे, फिर जो band बनाओगे वो ऑब्वियसली मार्केट में आप महंगा बेचोगे और मार्केट में बेचेंगे नहीं। तो सबसे पहले आप होलसेल में इनका रेट पता करो कि भी इनका रेट क्या है, फिर आप रॉ मटेरियल खरीदो। और होलसेल में खरीदो, शुरू शुरू में आपको महंगी मिलेगी, फिर बाद में आपको इनका रेट का पता चल जाएगा, तो धीरे धीरे जो है वो आपको सस्ती भी मिलना शुरू हो जाएगी, क्योंकि आपको पता चल जाएगा सब कुछ कि माल कहाँ से खरीदना है और क्या प्राइस में खरीदना है। अगर हम pipe की बात करें तो यह pipe जो है वो आपको चालीस रुपये से लेकर सौ रुपये तक एक पीस मिलेगा, क्योंकि इनमें अलग अलग क्वालिटी आती है, लाइट क्वालिटी आती है, मीडियम क्वालिटी आती है, हाई क्वालिटी आती है, वो सब आपको समझना है। और अगर ये जो band की बात करें तो ये मार्केट में साठ सत्तर रुपये डजन के हिसाब से बिकते हैं और सौ एक सौ बीस रुपये तक के भी बिकते हैं, वो भी उसी टाइप से क्वालिटी के बेस पर हैं। और आपके प्रॉफिट की अगर मैं बात करूं कि इनमें आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा, तो भाई जहां तक मैंने रिसर्च किया है आपको पर डजन दस रुपये से लेकर बीस रुपये प्रॉफिट मिलेगा, या ऐसा कहो कि एक पीस में आप ज़्यादा से ज़्यादा दो रुपये प्रॉफिट ले सकते हो, इनसे ज़्यादा प्रॉफिट की गुंजाइश इनमें नहीं है। अगर कोई यूट्यूब वीडियो में बता रहा है मशीन वाला कि भी इनमें आपको पाँच रुपये प्रॉफिट मिलेगा पर पीस, तो ये झूठ बता रहा है, उतना नहीं मिलेगा। आपको दो रुपये के आसपास मान के चलना है, एक रुपया, डेढ़ रुपया, दो रुपये के आसपास। अब अगर आप मुझसे पूछो कि मैं क्या सोचा हूँ इन business के बारे में, अगर स्टार्ट करना है तो कैसे स्टार्ट करना चाहिए, तो भाई मेरे हिसाब से अगर आपको इन business को स्टार्ट करना है तो आपको सबसे पहले न तो कोई फुल ऑटोमेटिक मशीन लेनी है, न सेमी ऑटोमेटिक मशीन लेनी है, न मैनुअल तरीके से आपको बनाना है। आपको केवल रीसेल करना है, यानी कि आपको कोई बड़े सिटी में चले जाना है और आपको वहाँ से ज़्यादा क्वांटिटी में, अब ज़्यादा मतलब पाँच हज़ार दस हज़ार का आपको माल खरीद लेना है, क्योंकि वो होलसेल रेट से, और वो माल आपको लेकर अपने यहाँ आना है और अपने यहाँ जो व्यापारी हैं इनको आपको बेचना है। अब इनमें बीच में अगर आपको एक दर्जन में दस रुपया पंद्रह रुपया प्रॉफिट मिल रहा है तो ये मेकिंग बेकिंग में पड़ने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, रीसेल ही ठीक है। तो आपको सबसे पहले दोस्तों रीसेल करना है, कोई तीन महीने छः महीने रीसेल करो और उनके बाद आपको पता चलेगा सारे बिजनेस के बारे में कि भी इनकी क्वालिटी क्या होती है, इनकी प्राइस क्या होती है, क्या प्राइस में रॉ मटेरियल मिलता है, क्या प्राइस में बिकता है, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। फिर बाद में आप सेमी ऑटोमेटिक मशीन से इन बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हो, बाकी आप फुल ऑटोमेटिक मशीन से भी स्टार्ट कर सकते हो, मगर पहले रीसेल करो, पूरा मार्केट को समझो, प्रोडक्ट को पूरी तरह से समझो, फिर बाद में इन बिजनेस को स्टार्ट करो।
अगर जीएसटी की बात करें तो अगर आप बिल्कुल छोटे पैमाने से बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो आपको जीएसटी लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 40 लाख का टर्नओवर नहीं होता तब तक आपको जीएसटी की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बाकी आप अपने यहाँ जो नगर निगम है आप इनकी परमिशन लेके बिजनेस को आराम से स्टार्ट कर सकते हो।
मेरे हिसाब से पूरा सब कुछ जो था इन बिजनेस के बारे में मैंने आपको बता दिया है। फिर भी अगर आपको जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपके सारे कमेंट पढ़ता हूँ। कैसा लगा वो भी मुझे ज़रूर बताना। हम फिर मिलेंगे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।